हेलो दोस्तों, नमस्कार। चैनल पे आपका स्वागत है एक और लेटेस्ट अपडेट और वीडियो के साथ। दोस्तों काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए। दोस्तों इस वीडियो में आपसे बात करने वाले हैं IGNOU के 6 New Notification के बारे में, जिसमें स्टूडेंट इवैल्यूएशन डिवीजन की तरफ से एक काफ़ी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन सभी स्टूडेंट्स के लिए जारी किया गया है, जिनका मैक्सिमम ड्यूरेशन जून 2021 में ओवर हो रहा था, उसी को जो है उसी के लिए एक नोटिफिकेशन जारी किया गया। हालांकि 9 जुलाई को एक नोटिफिकेशन जारी किया गया था, उसी के कंटिन्यूएशन में इस नोटिफिकेशन को जारी किया गया है, जो कि है extension of validity of registration. जितना भी जितने भी स्टूडेंट का वैलिडिटी खत्म हो रहा था उनके एक्सटेंशन को लेकर नोटिफिकेशन जारी किया गया। क्या क्या चीज़ें हैं इसमें मैं पूरा डिटेल में समझाने वाला हूँ और इसके साथ साथ डिफरेंट रीजनल सेंटर से काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए। दोस्तों अगर आप चैनल पर पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन प्रेस कर लीजिए। इसी तरह की लेटेस्ट अपडेट और वीडियो IGNOU से रिलेटेड आपको हमारे चैनल पे मिलती रहती है। वीडियो को स्टार्ट करते हैं, पहली अपडेट पे चलते हैं। जैसा कि पता है फ्रेश एडमिशन चल रहा था, आप सभी स्टूडेंट्स का भी चल रहा है जुलाई 2021 का, तो अभी उनकी लास्ट डेट को एक्सटेंड कर दिया गया है सभी प्रोग्राम्स के लिए 15 सितंबर तक। तो जो भी स्टूडेंट एडमिशन लेना चाहते हैं एडमिशन ले सकते हैं। इसके साथ साथ ऑनलाइन प्रोग्राम जो IGNOU के हैं 15 16, वो उनकी उनकी भी लास्ट डेट को एक्सटेंड किया गया है 15 सितंबर तक। और जो मोस्ट इंपॉर्टेंट है नेक्स्ट अपडेट में री रजिस्ट्रेशन करना सभी स्टूडेंट के लिए काफ़ी ज़्यादा कंपलसरी और इंपॉर्टेंट होता है, उसकी भी लास्ट डेट को एक्सटेंड किया गया है 15 सितंबर तक। तो कोई भी स्टूडेंट जो ऐसा री रजिस्ट्रेशन के लिए एलिजिबल हैं बिल्कुल भी मिस नहीं करेंगे, अपना री रजिस्ट्रेशन जरूर करेंगे, ठीक है। हम नेक्स्ट अपडेट पे चलते हैं, जो वो नोटिफिकेशन जो काफ़ी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन है आप सभी स्टूडेंट्स के लिए वो जो जारी किया गया है, जो है extension of validity of registration, ये स्टूडेंट इवैल्यूएशन डिवीजन की तरफ से जारी किया गया है। ये नोटिफिकेशन है जो उसी के कंटिन्यूएशन में है, जो इसके पहले नोटिफिकेशन ये आया था, जो एग्ज़ाम होने वाला था आप सभी स्टूडेंट्स का, फाइनल ईयर के स्टूडेंट्स का, उसी के कंटिन्यूएशन में इसको नोटिफिकेशन को जारी किया गया था। ये नोटिफिकेशन नाइन्थ जुलाई को जारी किया गया था। इसमें एक सिक्स पॉइंट नंबर में ये चीज़ मेंशन की गई थी कि जिनका भी ड्यूरेशन, जिनका भी मैक्सिमम ड्यूरेशन जून 2021 में ख़त्म हो रहा है उसको एक्सटेंशन दिया जाएगा दिसंबर 2021 एग्ज़ाम के लिए ड्यू टू कोविड नाइन्टीन, ठीक है। उसी इसी को कंटिन्यूएशन में रखते हुए इसी नोटिफिकेशन के जैसा कि यहाँ पे लिखा गया है, आप देख पा रहे हैं यहाँ पे in the continuation of notification nine July on the subject mentioned above, ठीक है, मेंशन्ड अबव ये सब्जेक्ट ये है university examination term end examination June 2021 for final year semester student to be held in August, extension of validity of registration. तो ये जब आप अभी अपना रजिस्ट्रेशन डिटेल चेक करेंगे, ये अपडेट करेंगे अभी, तो उसमें जिनका जून 2021 में मैक्सिमम ड्यूरेशन ख़त्म हो रहा है उसको एक्सटेंशन दे दिया जाएगा, ठीक है। इस बार भी इस नोटिफिकेशन में ये मेंशन नहीं किया गया है कि जिन्होंने रीएडमिशन लिया था या फिर ड्यू टू कोविड नाइन्टीन जिनका जून जो है जून 20 या दिसंबर 20 में ख़त्म था, उनको एक्सटेंशन मिला था ड्यू टू कोविड नाइन्टीन, उनको उनका भी ड्यूरेशन जो है मैक्सिमम ड्यूरेशन एक्सटेंड किया जाएगा कि नहीं किया जाएगा, इसमें ये चीज़ मेंशन नहीं है। लेकिन हाँ, जिनका जून 2021 में एक्चुअल मेंशन है, एक्चुअल जो है वैलिडिटी ख़त्म हो रही है, उनको एक्सटेंशन दिया जाएगा। उन किन किन चीज़ों के लिए दिया जाएगा वो आप देख सकते हैं। Practical examination of lab courses, courses मतलब आपके जो सब्जेक्ट हैं, ठीक है, Lab courses, sorry, practical examination of lab courses, assignment, project, dissertation, internship, field work, general, practical, ठीक है, E T C has extended till thirty till twenty twenty one, December twenty twenty one as a special case in view of national nation wide COVID nineteen pandemic situation. The terms of condition, uh, terms and condition as mentioned in notification under reference will remain same. ठीक है, तो ये नोटिफिकेशन है और ये पूरा नोटिफिकेशन आप जो नाइन्थ जुलाई को जारी किया गया था यहाँ पे मेंशन है। ठीक है, तो वो उसी के इसी के कंटिन्यूएशन में है। तो ये चीज़ है, अभी इसमें क्लियर कट चीज़ें अभी भी साफ़ नहीं हुई हैं, आप जैसा कि देख पा रहे हैं। तो अभी आगे हो सकता है इसके कंटिन्यूएशन में कोई और नोटिफिकेशन जारी किया जाए, लेकिन अब देखना है कि अब जब आपका जो रजिस्ट्रेशन डिटेल आप चेक करोगे उसमें क्या चीज़ें मेंशन होती हैं आगे ही पता चलेगी। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट नोटिफिकेशन था, हालांकि फिर से एक बार रिमाइंड किया गया है स्टूडेंट्स को टर्म एंड एग्जामिनेशन के लिए। तो अब देखिए क्या क्या चीज़ों की जो है इसमें दिया दिया जा रहा है, आगे वैलिडिटी की एक्सटेंड किया गया है। तो देखते हैं आगे जो भी नोटिफिकेशन इसके रिगार्डिंग और आएगी मैं आपको ज़रूर बताऊंगा। इसमें और भी चीज़ें मैं क्लियर करूंगा, जानने की कोशिश करूंगा कि इसमें और चीज़ें क्या हो सकती हैं जो जिनका मैक्सिमम ड्यूरेशन जून दिसंबर या जून में ख़त्म हुआ था, जून ट्वेंटी ट्वेंटी में या दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी में, उनके लिए क्या प्रोविज़न है। ठीक है, तो नेक्स्ट अपडेट पे चलते हैं। नेक्स्ट अपडेट जो है आरसी नोएडा की तरफ से है, जो उनके जो है एग्जामिनेशन का जो है सॉरी दिसंबर ट्वेंटी दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी वन के लिए जो है असाइनमेंट सबमिशन का गाइडलाइन आ गया है और सबमिशन स्टार्ट हो चुका है। तो, तो अपना अगर आप असाइनमेंट बना चुके तो सबमिट कर सकते थे। इसमें एक प्रॉब्लम था, जून यहाँ पे जो आप गूगल फॉर्म खोलते थे उसमें जून ट्वेंटी ट्वेंटी वन लिखा था, तो अभी दिसंबर ट्वेंटी ट्वेंटी वन कर दिया गया। कल एक वीडियो मैंने बनाई थी और इस पर भी जो है एक्सटेंशन Validity Extension पे वीडियो भी बनाई थी, उस पर इसके लिए भी काफ़ी सारे स्टूडेंट पूछ रहे हैं। तो ये दोनों का जो है अपडेशन हो चुका है, यहाँ पर ये अपडेट हो चुका है, आप देख लीजिएगा। जो भी आरसी नोएडा के हैं अपना असाइनमेंट सबमिट कर दिया। आरसी शिमला की तरफ से नोटिफिकेशन जारी किया गया है जो है काउंसलिंग की, ऑनलाइन काउंसलिंग के लिए पाँच सितंबर से स्टार्ट होने वाला है। आईबीओ है, एम कॉम है, देखिए M Com, M H I, M P A, M S O, M H D, M P S, M E C, M E G, M Com सभी के लिए यहाँ पे जो है शेड्यूल जारी कर दिया गया है। तो आप देखिए यहाँ पे अभी हालांकि एम कॉम, एम एच I वगैरह कुछ ही और भी शेड्यूल इसमें ऐड किए जाएंगे। तो अभी लगभग लगभग सारे इसमें मिल जाएंगे आपको। कॉन्टैक्ट नंबर है इनके जो है काउंसलर के, और जो है डेट टाइम और गूगल मीट के थ्रू आप डायरेक्ट अपने मोबाइल से लैपटॉप से कंडक्ट कर सकते हैं इस प्रोग्राम को। ठीक है, इसके साथ साथ यहीं रीजनल सेंटर से जो है बी एल I S के लिए भी काउंसलिंग का शेड्यूल आया है। तो बी एल I S के जो स्टूडेंट है वो भी यहाँ पर अपना जो है गूगल मीट के थ्रू जो अटेंड कर सकते हैं। ठीक है, बी एल I S के साथ साथ एम एल I S के लिए भी यहाँ पे जो है एम टी टी एम के जो है काउंसलिंग का शेड्यूल यहाँ पे जारी किया गया है। तो ये भी अपना टाइम देख लें और अपना जो है उसी टाइम पे अटेंड कर सकते हैं। ठीक है, नेक्स्ट अपडेट है भुवनेश्वर रीजनल सेंटर से P G S D S Q M के लिए तीन स्टूडेंट्स के लिए यहाँ पे जो है इनका नाम और इनरोलमेंट नंबर दिया गया है, जो कि वाइवा का शेड्यूल है, तो ये वाइवा ज़रूर अटेंड करेंगे अपना, ठीक है। तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट थी, खासकर जो है मैक्सिमम ड्यूरेशन Extension को लेके। अभी ये इसमें थोड़ा सा कन्फ्यूजन अभी भी है, थोड़ा सा क्लियर कर देना चाहिए था। तो अभी देखते हैं आगे क्या होता है, मैं भी पता करने की कोशिश करूँगा। आपका कोई सवाल है इस पर तो ज़रूर पूछिएगा। मिलते हैं नई वीडियो में नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए कमेंट करते रहिए। नमस्कार।